मेरे चैनल में आपका स्वागत है आज हम मिक्स शर्वत बनाएंगे यह मिक्स शर्वत बनाने के लिए सबसे पहले मैं इसमें फाल्सा डालोंगे 100 ग्राम के तरीब फाल्चा है इसमें चोथाई चम्मत से थोड़ा सा ज्यादा नमक डालोंगे काला थोड़ा सा सफीर नमक डालोंगे थोड़ी काली मेर्च डालोंगे और इसमें पानी नहीं डालोंगे यह तर्वूज का एक टुकड़ा डालोंगे जिससे क्या करते हैं यह पानी सोड़ेगा थोड़ा सा मां की तर्वूज हम बाद में पीस के ही डालेंगे इसका रस निकालके और इसको चान लेंगे पहले मैं इसको पीस लेती हूं पानी बिल्कुल नहीं डाला है और पानी डालना ही नहीं है और इसको नहीं चान लेते हैं अब यह दो फाक मैंने तर्वूज की और ली हैं यह कम से कम आधा गिलो के करीब है इसको भी पीस लेते हैं पहले और इसमें यह चार समच के करीब चीनी भी डाल रहे हैं अब मैं इसको पीस लेती हूं इसी में मैं बचा हुआ यह भी चान लेती है इसमें एक नीबू गरत दाल गए हैं और एक यह माल्टा का रशे है यह हमारा बंकेर तयार हो गया है इसमें पानी बिल्कुल नहीं है सिर्फ इसमें फार्जा है और तर्वी गए अब हम डालेंगे इसमें फार्चा और तर्वी गए यह हमारा बंके तयार हो गया है और इसकी ताफी बहुत ठंडी है और बहुत स्वादी से बनाएं यह आप भी बनाएं और पीजिए और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए झाल झाल झाल